हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय चैनल मी इन किचन आज हम बनाने वाले हैं लौकी का हलवा इसे हम बिना घिसे बिना कोई जंजग के कम समय में बनाने वाले हैं ये खाने में तो टेस्टी लगता ही है साथी साथी ये हैल्थ के लिए भी अच्छा होता है और आप इसे वरत में बिखा सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो लौकी का हलवा बनाने के लिए हमने दो पतली सी लौकी लिए ये 800 ग्रामे इन्हें हमें छील लेना है तो लौकी को हमने छील लिया है अब हमें इनके छोटे छोटे से पीसेस कर लेना है हमने यहाँ नरम लौकी ली है और इसमें बीज नहीं है अगर आप मोटी लोकी ले रहे हैं तो उसका बीज का पोशन निकाल दीजेगा क्योंकि वो खाने में अच्छा नहीं लगता हम लौकी का हलवा कूकर में बनाने वाले हैं तो इसके पीसे डारेक कूकर में कर लेते हैं तो कूकर को रख दिया है अब हमने कैस पर और इसमें डाल देते हैं आदा कप घी और लौकी को हमें मीडियम ख्लेम पर 2-3 मिनिट तक गून लेना है तो हमने लौकी को 3 मिनिट तक भून लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दूद तो हम ले रहे हैं एक गिलास दूद और इसे हम इसमें डाल देते हैं तो इसे मिला देते हैं और इसका धकन लगा कर इसकी एक सीटी आने तक पका लेते हैं तो कूकर की एक सीटी आ चुकी है, हमें इसकी ज़्यादा सीटी नहीं लेना है और अब हम कर देते ही गैस को बन और इसकी गैस निकलने तक इसे ठंडा होने देते ही तो कूकर की गैस पुरी खतम हो चुकी है और अब हम खोल लेते हैं इसका धगकन तो लौकी अच्छे से पक चुकी है और अब हम इसे कलची से या फिर एक मैशर से मैश कर लेंगे तो हमने लौकी को अच्छे से मैश कर लिया है और अब हम इसे वापस चड़ा देते हैं गैस पर और इसमें हम डाल देते हैं इलाइची पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें ग्रीन फूट कलर डाल रहे हैं यह बिल्कुल ऑप्शनल है आप चाहे तो डाले नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं इसका हलवे में टेस्स से कोई फरक नी पड़ता लेकिन दिखने में अच्छा दिखता है लौकी का हलवा हम बिना खोए के बना रहे हैं तो खोए के जगों हम इसमें डाल रहे हैं मिल्क पाउडर और इसे हम दो बार में डालेंगे, एक बार में नहीं डालेंगे नहीं तो इसके लम्स बन जाएंगे यह हलवा पक्ते टाइम बहुत जाता उड़ता है तो इसे हम कवर करेंगे एक थाली से जिससे की यह हमारे चेहरे पे नह ऊड़े अब यह थोड़ा लिक्विधी है, जब टक यह थोड़ा गाडा नहीं हो जाता तब तक हमें इसे पकाना है और फिर हम उसमें शक्कर एड़ करेंगे तो लौकी का हलवा गाड़ा हो चुका है और अब हम इसमें डाल देते हैं शक्कर हलवे में शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले तो शक्कर डालने के बाद शक्कर मेल्ट होगी और हलवा थोड़ा सो और लिक्विडी हो जाएगा तो हम इसे 2-3 मिनिट तक और पकाएंगे तो लौकी का हलवा अच्छे से गाड़ा हो चुका है और अब हम इसमें डाल देते हैं ड्राइफ रूट्स तो ड्राइफ रूट्स में हमने लिया है काजू, बदाम और किस्मिस इनको हमने पहले इघी में फ्राइफ कर लिया था और इने हम इसमें डाल देते हैं और हलवे में हमें इने कर देना है अच्छे से मिक्स तो लौकी का हलवा बन कर तयार है, कैस को कर देते हैं हम बन और इसे उतार लेते हैं की टेस्टी लगता है और साधी साथ यह हैल्दी भी होता है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे कमेंट करके बताई कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी